Hello everyone, I am Kajal Pancholi, welcome back to my channel Tulsi beauty world. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Rebonding की शॉर्ट वीडियो। आपको डिटेलिंग में वीडियो चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दी है, तो उस पर क्लिक करके आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं क्लाइंट के हेयर बहुत ही ज़्यादा कर्ली हैं, फ्रीजी, ड्राई, डल हैं। तो इसके लिए मैंने लॉरियल का एक्स्ट्रा रेसिस्टेंट वाला क्रीम लिया है और क्लाइंट को एप्रन पहना लीजिए, आप भी हैंड ग्लोव्स पहन लीजिए, क्योंकि ये जो फर्स्ट क्रीम होती है बहुत ही ज़्यादा हार्श होती हैं। तो मैंने स्कैल्प से एक इंच छोड़ के क्रीम अप्लाई करना स्टार्ट कर दिया है। एंड तक अच्छे से आपको अप्लाई करके फिर पेनिट्रेट करना है अच्छे से और पतले पतले सेक्शन लेना है। और इसके बाद आपको thirty to forty minutes cream को रखना है। आपको डिटेलिंग वीडियो चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, तो आप वो देख सकते हैं। क्रीम अप्लाई करने के बाद मैंने क्लिंग रैप कर दी थी जिससे कि हीट प्रोड्यूस हो और जल्दी से प्रोसेसिंग हो। हेयर स्ट्रेट हुए हैं कि नहीं वो कैसे चेक करते हैं वो मैंने पहले वीडियो में बताया है, तो आप वीडियो देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर दी है मैंने। इसके बाद मैंने हेयर वॉश कर लिया था और एक्सटेंसो का मास्क अप्लाई किया था। 10 मिनट तक रखने के बाद मैंने हेयर वॉश कर दिया था। इसके बाद मैंने ब्लो ड्राई किया था। ब्लो ड्राई करने के बाद अब मैं स्ट्रेट कर रही हूँ हेयर, और स्ट्रेट करने के बाद मैं यहाँ पे न्यूट्रीलाइज़र अप्लाई कर रही हूँ। न्यूट्रीलाइज़र भी मैंने स्कैल्प से एक इंच छोड़ के अप्लाई किया था। एंड्स तक अच्छे से अप्लाई करना है और अच्छे से पेनिट्रेट करना है। न्यूट्रीलाइज़र को मैंने 15 मिनट्स तक रखा था क्योंकि इनके हेयर बहुत ही ज़्यादा कर्ली थे। इसके बाद मैंने वॉश करके मास्क अप्लाई किया था। मास्क को 10 मिनट्स तक रखा था। इसके बाद हेयर वॉश करके फिर ब्लो ड्राई किया था। 100% ड्राई करने के बाद अब मैं अब हेयर स्ट्रेट कर रही हूँ। ये प्रोसेस में आपको कहीं पर भी शैम्पू यूज़ नहीं करना। प्रोसेसिंग से पहले आप जब हेयर वॉश करेंगे तब भी शैम्पू यूज़ करना है और कंडीशनर यूज़ नहीं करना है। इसके बाद आपको हेयर को 100% ड्राई करके फिर फर्स्ट क्रीम अप्लाई करनी है। इसके बाद हेयर वॉश करके मास्क अप्लाई करना है। इसके बाद सेकंड क्रीम, सेकंड क्रीम के बाद फिर से आपको हेयर वॉश करके मास्क अप्लाई करना है। शैम्पू कहीं पर भी आपको यूज़ नहीं करना है। और अब फाइनल रिज़ल्ट आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आया है। इनके हेयर आपने पहले देखे होंगे, बहुत ही ज़्यादा कर्ली, ड्राई थे, फ्रीजी थे, और अब आप देख सकते हैं इनके हेयर बहुत ही अच्छी शाइन आई है, सिल्की शाइनी हेयर हो गए हैं और बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हो गए हैं। लास्ट में आपको सीरम अप्लाई करना है और तीन दिन के बाद आपको क्लाइंट को फिर से बुलाना है हेयर वॉश करने के लिए। उस टाइम आप फिर से स्ट्रेटनिंग कर सकते हैं और क्लाइंट को आपको इंस्ट्रक्शन देना है कि वो रबर बैंड ना लगाएं, क्लचर ना लगाएं और कान के पीछे हेयर को ना ले जाएं और पानी बिल्कुल भी लगना नहीं चाहिए।
तीन दिन के बाद मैंने फिर से बुलाया था, उस टाइम की आप पिक्चर देख सकते हैं, शाइन बहुत ही ज़्यादा आई है, तो आप रिज़ल्ट देख सकते हैं फाइनल। वीडियो यूज़फुल लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.